असलाम लेकुम व्यूवर्स तोड़े आम गोने शो यू हाव तो मेक ब्रॉक्ली चिकन स्टर फ्राइ और ये रेसिपी को लेकर मैं बहुत स्यादा एक्साइटेड हूं ये दिखें इस तरह मेरे हां ब्रॉक्ली जो हैं एक यहां पर है ये थोड़ा चिली का सेक्शन है हमारा यहां पर कोरियंडर है ये एक और ब्रॉक्ली है और ये थोड़ी बरी है इसलिए में इसको कट करूंगी इसको थोड़ असा तेच्छा जिसे कहते हैं वो मैं कट करूंगी ताकि छोड़ी छोड़ी और ब्रॉक्ली इस भी आ सकें इसका वीड टू फिट्टी ग्रैम्स है और हम स्टार्ट करते है अपनी रेसिपी नोट दे इंग्रेडियन्स अपनी इसका तूंट और हम स्टार्ट चाइंगी इसापफ में इसे अपनी जरा थोड़ी नोट बात इसेपी जर खारूंगी त रेसे नोटेशले है इस Ram स्टर्फ फ्राइ बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग ब्रॉकली को इस तरीके से कट कर लेंगे इसके जितने भी फ्लावर से उस सब अलग-अलग कर दें और अब इसकी जिस टेम है हम उसको भी कट कर लेंगे इसको थोड़ा सब इस तरीके से कट करें के थोड़ा ये आर्च शेब में जाएं अब इसके लिए हम सबसे पहले चाहिए इसके लिए हम सबसे पहले चाहिए सॉल्ट वन टी स्पून और जितना आपको बेतर लगे ख्रश्ट ब्लाक पिपर टू टी स्पून फिर हमें चाहिए होगा वन टेबल स्पून ओफ सोय सॉस वन एक उसको हम फेट कर डाल देंगे केंसे लिए हम सेष्टें अभाव फारस्ट बड़ार ओप्लावर थोड़ी अच्छी कोंटिते इस थे चॉर्पावर ख़्यूंटीं ताकर छिकन रच्रीपट शिप्टिए से क्रिस्ग्यू नदीं और अब इसको मेरिनेट करके साइट पर रख देंगे अब हम अपनी सॉस बनाएंगे इसके लिए हमें चिकन पाउडर टू टेबिल स्पून चाहिए होगा वन थी स्पून ऑफ ब्लैक पिपर सॉल्ट ये वन टेबिल स्पून ऑफ ब्राउन शुकर है वन एना हाफ टेबिल स्पून ऑफ कॉन फ्लावर हमें चाहिए है सॉय सॉस वन टेबिल स्पून वन टेबिल स्पून ऑफ ऑइस्टर सॉस सॉसस में सॉल्ट होगा इसलिए बहुत ही केरफुली सॉल्ट एड़ करें अगर आप ज्यादा सावर पिश्ट नहीं करते तो आप वन टेबल स्पून ही रखें विनिगर इस को मिक्स करके रखतें अब एक स्टीमर में आप ब्रॉकली को स्टीम दें पोर 10 मिनिट्स 10 मिनिट्स में हो जाएंगी इस तगा ब्रॉकली को स्टीम ना दें ना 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 एक हैं अगरें ना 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 रखता ना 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 स्टीम आप आफ अप और तो लोग चिकिन इस तरीकिसे थोड़ी थिन हो बहुत ही ज्यादा मोटी ना हूँ, कटिंग में और बहुत ही ज्यादा फ्लाट ना हूँ, तो इस तरीके से इसके पीसे हूँ, अब हम इसको फ्राइ करेंगे, अंटिल गोल्डन ब्राउन और उनकाल बार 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 न करेंगे और इसको फिर नकाल देगे, अब हम इसको निकालका नकाल देगे, तैला यह निकाल देगे, घोन कुछ अब हम इसे निए गालक इसी तेल में जिंजर गालिक चो चॉप्ट है हैंड चॉप्ट है उसको हम थोड़ी देर पकाएंगे और थोड़ी देर ब्राउन हो जाने के बाद हम इसमें यह बटन शिदी जहें वह डाल देंगे इसमें प्राइड करीवी चिकन भी एड़ कर करेंगे मिक्स करेंगे देन एड पीनिट्स एंड स्वास मिक्स उन हाई प्लेंगे नव एड ब्रॉकली जिसका हमने स्टेम किया था आफ्टर मिनट इट विल बिकम थिक एंड रेड़ी तो सर्फ ना इट्स रेड़ी और यह बहुत ही मज़िदार सा ब्रॉकली चिकन स्टर फ्राइड रेड़ी हो गया है इसको आप स्टीम और बॉल राइस के साथ सर्फ करिये एड़ प्रॉकली प्रॉकली चिकन स्टर विल बॉल पनीसे बिकम था है जो आफ करिये तो सर्फ को खो सर्फ करिये झाल झाल झाल